गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अध्याय तीन त्रिकोणमितीय फलन प्रारंभ करने जा रहे हैं। सभी छात्र इसके जो फंडामेंटल्स हैं, उनको समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कोण किसे कहते हैं। एक कोण वह माप है जो एक किरण के उसके प्रारंभिक बिंदु से के परितः घूमने पर बनता है। किरण के घूर्णन की मूल स्थिति को प्रारंभिक भुजा और घूर्णन की अंतिम स्थिति को कोण की अंतिम भुजा कहते हैं। तो हम यहाँ देखते हैं कि ओ ए जो है, इसको हम प्रारंभिक भुजा कहेंगे और यह यदि वामावर्त लेफ़्ट की तरफ़ उसको घुमाते हैं, ऊपर की तरफ़ तो जो ओ बी जो है अंतिम भुजा कहलाएगी। और उनके बीच के कोण को हम धनात्मक कोण कहेंगे। और यदि यह प्रारंभिक भुजा नीचे की तरफ़ दक्षिण दिशा में घूमती है तो यह ऋणात्मक कोण होगा। तो ओ ए और ओ बी के बीच का जो कोण है, वो ऋण कोण कहलाएगा यहाँ पर। कोण की माप, डिग्री माप होगी। तो यदि प्रारंभिक भुजा से अंतिम भुजा का घुमाव एक पूर्ण परिक्रम का 360 वा भाग हो तो हम कोण की माप एक डिग्री कहते हैं। इसे एक डिग्री से लिखते हैं। तो यदि हम देखते हैं कि एक बिंदु से यदि हमने पूरा एक परिक्रमा लगा के वापस वहीं पर आ जाते हैं तो वह कितना डिग्री में डिवाइड किया है? 360 ठीक है? तो उसका एक भाग कितना होगा? एक डिग्री के बराबर होगा। यानी पूरे सर्कल को कितने भागों में बांटा गया है? 360 तो यह 360 डिग्री होगा। और यदि हमने इसको आधा बांटा तो आप सेकंड चित्र में देखेंगे, एक स्ट्रेट लाइन दिख रही है और वो जो है शीर्ष बिंदु है तो वो 180 डिग्री पर है। और तीसरे चित्र में देखेंगे कि 180 और प्लस 90 270 एंगल दिख रहा है यहाँ पर। तो ये तीनों में अंतर देख लें। अब रेडियन माप रेडियन माप किसे कहते हैं? कोण को मापने के लिए एक दूसरी इकाई भी है जिसे रेडियन माप कहते हैं। इकाई वृत्त के केंद्र पर एक इकाई लंबाई के चाप द्वारा बने कोण को एक रेडियन माप कहते हैं। तो यहाँ बच्चे देखें कि हमने इकाई त्रिज्या का एक वृत्त लिया है पहले चित्र में और उसमें जो चाप कटा हुआ है वो भी इकाई है त्रिज्या के बराबर, है ना। त्रिज्या भी एक है और चाप की लंबाई भी एक है। तो इस चाप द्वारा केंद्र में बना हुआ कोण कितना होगा? एक रेडियन के बराबर होगा। दूसरे चित्र में देखते हैं कि इकाई त्रिज्या का हमने वृत्त लिया और यदि वह कोण दक्षिणवत दिशा में है, यानी नीचे की तरफ़ कोण बनाते हैं तो उसमें कोण का माप कितना होगा? ऋणात्मक होगा, माइनस वन रेडियन। और तीसरे चित्र में देखेंगे, यदि इकाई वृत्त में चाप जो है डेढ़ यूनिट है तो यह कितना होगा? वन एंड हाफ़ रेडियन होगा। और चौथे चित्र में देखते हैं, यदि कोण दक्षिण और नीचे की तरफ़ बनाया जाता है और चाप का मान वन एंड हाफ़ इकाई है तो वह कितना होगा? Minus one and half radian होगा। डिग्री तथा रेडियन के बीच संबंध। तो यहाँ बच्चे देखें, जो फार्मूला नोट कर लें कि two pi radian equal three sixty. तो टू से अगर हम राइट में डिवाइड करते हैं तो pi radian equal to one eighty होता है। इसके आधार पे हम कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन करेंगे, इस फार्मूला को ध्यान रखें। और एक और आपको पता होगा कि पाई का मान जो होता है बाईस बटे सात होता है, ठीक है। तो एक रेडियन कितना हो जाएगा, पाई रेडियन कितना होता है वन एट्टी, तो एक रेडियन कितना हो जाएगा वन एट्टी अपन पाई, और पाई का मान यदि हम बाईस बटे सात रख देंगे तो यह निकटतम fifty seven degree sixty minute के इक्वल होगा। तो अब एक डिग्री बराबर आपको बताया कि पाई बटे एक सौ अस्सी रेडियन होता है, तो थर्टी डिग्री कितना हो जाएगा, या थर्टी का मल्टीप्लाई कर देंगे तो थर्टी से thirty pi upon one eighty यानी pi by six, forty five degree pi by four, sixty degree pi by three, ninety degree pi by two, one eighty degree pi, two seventy degree three pi by two और थ्री सिक्सटी टू पाई के इक्वल होता है। तो ये बच्चे टेबल को नोट कर लें। अब हमको एक एग्जाम्पल दिया है कि 40 डिग्री 20 मिनट को रेडियन माप में बदलिए। तो हमको फार्मूला पता है कि 180 डिग्री किसके इक्वल होता है, पाई रेडियन के। तो हमको कितना चाहिए, 40 डिग्री 20 मिनट। तो 40 डिग्री में और 20 मिनट को 60 मिनट से डिवाइड करने पर डिग्री में करना। तो यहाँ छात्र देखेंगे कि 40 डिग्री 20 मिनट इक्वल 40 और 30 मिनट्स को यदि हम 60 से डिवाइड करते हैं तो वो डिग्री में कन्वर्ट हो जाता है। तो 20 अपॉन सिक्सटी है ना वन बाई थ्री, तो ये टोटल कितना हो जाएगा 40 and one upon three degree. तो यह हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, वन डिग्री किसके इक्वल होता है, पाई अपॉन वन एट्टी। तो इसको हम रेडियन में बदलने के लिए पाई अपॉन वन एट्टी का मल्टीप्लाई कर देंगे और forty and one by three, तो three into forty one twenty plus one, one twenty one upon three, ये इन सबका मल्टीप्लाई करेंगे रेडियन के इक्वल होगा। कुल कितना सॉल्यूशन में आएगा, one twenty one pi upon one eighty into three कितना होता है, फाइव फोर्टी रेडियन। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, forty degree twenty minute equal one twenty one pi upon five forty radian.
अब हमको दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। सिक्स रेडियन को डिग्री माप में बदल लीजिए। तो हमको मालूम है पाई रेडियन कितना होता है, 180 डिग्री। तो वन रेडियन कितना हो जाएगा, 180 अपॉन पाई, और सिक्स रेडियन कितना हो जाएगा, 180 अपॉन पाई इंटू सिक्स डिग्री। और इसको सॉल्व करेंगे तो 1080 into seven upon twenty two degree के बराबर हो जाएगा, क्योंकि हम पाई का मान यहाँ पर बाईस बटे सात रख देते हैं, तो ये इसका आंसर आएगा। ये एक्सरसाइज 3.1 इसको सभी बच्चे नोट कर लें। ये आपको पहले क्वेश्चन में ये डिग्री के रूप में कोण दिए हुए हैं, इसको आपको रेडियन में बदलना है। तो अभी हमने आपको बताया कौन सा फार्मूला यूज करना है, 180 degree equal to pi radian. तो इसमें 180 degree equal to pi radian है, तो 1 डिग्री कितना हो जाएगा, पाई अपॉन 180 डिग्री, और 25 को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो रेडियन बदल जाएगा। इसी प्रकार दूसरा, तीसरा, चौथा हो जाएगा। पांचवें और दूसरे क्वेश्चन में भी आपको रेडियन में दिए हो तो डिग्री में बदलना है। तो अभी हमने बताया था कि pi radian equal to 180 degree, तो 1 रेडियन इक्वल टू 180 अपॉन पाई, और इसमें इनका मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमको डिग्री में मान मिल जाएंगे। इसी प्रकार तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सारे क्वेश्चन आपको घर से करके और हमको व्हाट्सएप ग्रुप में चेक कराएंगे। Thank you.